हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका अपने YouTube channel R J stock में, जिसमें हम बात करते हैं nifty, bank nifty की और उनके ट्रेंड्स की, जिससे होता है आपको फ़ायदा, खूब सारा प्रॉफिट। और हमारे telegram ग्रुप पे वैसे भी बहुत सारे लोग प्रॉफिट बुक करते ही करते हैं लाखों लाखों का। So make sure you watch it. Okay, तो आज का दिन थोड़ा सा हमारे लिए थोड़ा सा वॉलेटाइल था, पूरे दिन मार्केट साइडवेज था एंड होपफुली आई थिंक कि हमें एक लास्ट में एक मोमेंटम मिला और हमारे जो लेवल्स थे उनके आसपास ही मार्केट घूम रहा था। जैसा मैंने आपको कल कहा था कि आपको लेवल्स याद रखने हैं और टारगेट अचीव हो रहे हैं। हमारे टारगेट अचीव हुए, एंड में अचीव हुए, बट अचीव हुए। सो मैटर ये करता है कि हमने टारगेट्स अचीव करे बेसिकली। और nifty और bank nifty बहुत अच्छे से मूव कर रहे थे आज। थोड़ा सा साइडवेज दिन था, आई नो, मैं अंडरस्टैंड कर सकता हूँ आपकी बात भी कि थोड़ा साइडवेज था, बट मे बी होपफुली हो सकता है कि कल हमें एक बढ़िया, एक बड़ा मूव देखने को मिले। So let's start with the analysis. जो मैंने कुछ लेवल्स निकाल के रखे हैं nifty के, वो ये हैं। जो ऊपर की तरफ मोमेंटम कर सकता है जो लेवल, वो है 16,950 का। अगर इससे ऊपर जाता है मार्केट तो हमें एक बुलिश मोमेंटम मिल सकता है। और बेरिश मोमेंटम कब मिलेगा? जब ये 16,860 को नीचे की तरफ ब्रेक करेगा, तब हमें एक बेरिश मोमेंटम भी मिल सकता है nifty में। अब इनके टारगेट्स देख लेते हैं, ऊपर की तरफ हमें कौन-कौन से टारगेट्स मिल सकते हैं और नीचे की तरफ। अगर ऊपर वाला लेवल हमारा ब्रेक होता है, अगर 16,950 ब्रेक होता है तो हमारा जो फर्स्ट लेवल होगा वो होगा 17,000 का, देन सेकंड लेवल होगा हमारा 17,100 का, देन हमारा जो थर्ड लेवल होगा वो होगा 17,200 का। और नीचे की तरफ हमारा जो पहला लेवल होगा वो होगा, टारगेट जो होगा वो होगा 16,800 का, सेकंड टारगेट होगा हमारा 16,700 का, और देन हमारा थर्ड टारगेट होगा 16,600 का। तो ये थे हमारे nifty के लेवल्स। मैं फिर से कह रहा हूं आपको कि मार्केट बहुत वॉलेटाइल है, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल्स प्रोवाइड करते हैं अपने सब्सक्राइबर्स को और अपने telegram के मेंबर्स को। सो आप ज्वाइन भी कर लें। चलिए bank nifty का एनालिसिस कर लेते हैं अब, ठीक है। तो bank nifty में कुछ जो मैंने इंपॉर्टेंट लेवल्स निकाल के रखे हैं वो ये हैं। जो bank nifty के जो लेवल्स हैं वो बहुत ही क्रूशियल हैं क्योंकि आज भी उन्होंने बहुत अच्छे से परफॉर्म किया था और वो कल भी बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे। मैं लेवल्स को बहुत ध्यान रखता हूं तो आप भी लेवल्स का बहुत ध्यान रखें, ठीक है। तो जो ऊपर की साइड का bank nifty का लेवल है जो कि बुलिश मोमेंटम देगा वो होगा 35,060 का। इसके ऊपर जाते ही मार्केट बहुत अच्छा मोमेंटम हमें मिलना चाहिए। और नीचे की तरफ जो होगा वो होगा 34,800 का जो लेवल होगा, उसके नीचे हमें एक बेरिश मोमेंटम मिल सकता है। चलिए अब ऊपर के टारगेट्स भी देख लेते हैं। जो ऊपर के टारगेट्स हैं वो है 35,150 फर्स्ट टारगेट। उसके बाद जो नेक्स्ट टारगेट आएगा हमारा वो होगा 35,300 का। देन जो थर्ड टारगेट होगा हमारा 35,400 का, जो कि हमारा फाइनल टारगेट होगा। अगर मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक करता है तो हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 34,700 का, सेकंड होगा हमारा 34,600 का एंड थर्ड होगा हमारा 34,400 का। सो ये हो गए हमारे BANKNIFTY के levels, upside targets and downside target दोनों। और कल एक्सपायरी है, कल एक स्पेशल दिन है, तो ध्यान रखिएगा ये लेवल्स बहुत वॉलेटाइल होंगे क्योंकि कल एक्सपायरी है, कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर होंगे, तो उसके लिए भी आप ध्यान रखिएगा। ये लेवल्स अच्छे से काम करते हैं। और क्लियर कॉल्स के लिए हमारे Telegram ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ पे मैंने इफेक्टिवली दे रखे हैं और हमारे मेंबर्स लाखों लाखों का प्रॉफिट भी बुक करते हैं। सो मैं चाहता हूँ कि आप भी उन भाग्यशाली मेंबरों में से एक हो और आप भी बुक कर पाएँ ऐसा profit. So make sure to you subscribe to our channel, like our video, comment down below करो अगर कुछ समझ नहीं आ रहा है तो कमेंट करके बताओ। एंड मेक श्योर Telegram का लिंक भी ज्वाइन कर लो आप, डिस्क्रिप्शन में है। And make some profits and bye bye.